पाप का स्रोत जो सत्य को अधर्म से दबाय रखते हैं, उनकी सब बुराई और अधर्मिक्ता पर परमेश्वर का क्रोध स्वर्ग से प्रकट होता है। उसकी शाश्वत सामर्ते और परमेश्वरत्व जगत की स्रिष्टी के समय से उसके कामों के दवारा इस पष्ट देखने में आते हैं। इसलिए अब लोगों के पास बचने का कोई बहाना नहीं है। इसलिए कि पर्मेश्वर को जानने पर भी उन्होंने पर्मेश्वर के योग्य बढ़ाई और धन्यवाद ना किया, परंतु वेर्थ ही तर्क वितर्क किया, यहां तक कि उनका निर्बुध्धी मन अंधकार से भर गया, वे अपने आपको बुद्धिमान जता कर मूर्ख बन गए और अविनाशी पर्मेश्वर की महिमा को नाशवान मनुष्य, पक्षियों, चौपायों और रेंगने वाले जन्तुओं की मूरत में बदल डाला। इसलिए पर्मेश्वर ने उन्हें उनके मन की बुरी अभिलाशाओं में अशुधता के लिए छोड़ दिया, कि वे आपस में अपने शरीरों का अनादर करें, क्योंकि उन्होंने पर्मेश्वर की सच्चाई को बदल कर अपने लिए जूट बना डाला, और सृष्टी की उ चाला, और सुपवर क्या क्यों हूरू